मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज आ, हम बहुपद का शून्यक ज्ञात करना सीखेंगे। और कल मैंने आपको बताया था कि ये शून्यक है या नहीं है। तो कल मैंने एक क्वेश्चन दिया था आपको, अधिकतर एक बच्ची ने भेजा लेकिन वो गलत करके भेजा उसमें। तो आपको उसे समझना है भाई, कैसे शून्यक नहीं समझ रहे हैं आप कि शून्यक क्या होते हैं। शून्यक ये देखिए, मैं बार बार कह रहा हूँ कि ये सपोज ये p x is equal to three x plus one है और x is equal to minus one upon three इसका शून्यक है कि नहीं है। अब ये चेक करना है तो x is equal to minus one upon three रखेंगे और x is equal to minus one upon three रखने पर अगर इस बहुपद का मान शून्य हो जाता है तो इसका मतलब x is equal to minus one upon three जो है इस बहुपद का शून्यक है। और अगर शून्य नहीं होता है x is equal to minus one upon three रखने पर इसका मान, तो ये शून्यक नहीं होगा। क्लियर सी बात है। अब ये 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 है, एक छोटा सा सवाल दिया था मैंने कि ये p x is equal to, ये p x is equal to ये दिया था मैंने कि p x is equal to two x plus one और यहाँ x is equal to one upon two रखिए, x is equal to one upon two रखिए, x is equal to one upon two रखा तो ये हो जाएगा p one upon two is equal to two into x माने one upon two plus one, तो टू से टू कट गया, is equal to one plus one is equal to two. तो ये शून्य कहाँ हो रहा है, ये तो दो आ रहा है, तो शून्य नहीं हो रहा है। इसका मतलब x is equal to one upon two शून्यक नहीं है इसका। क्लियर हो जाना चाहिए आपको कि x is equal to one upon two इसका शून्यक नहीं है। क्यों नहीं है शून्यक? क्योंकि x is equal to one upon two रखने पर इस बहुपद का मान शून्य नहीं हो रहा है। भाई जिसका मान शून्य हो जाएगा वो शून्यक होगा, जिसका मान शून्य नहीं होगा वो शून्यक नहीं होगा। ये क्लियर बात हो जानी चाहिए। अब आप लोग समझ ही नहीं रहे हैं बात को, बस ऐसे ही हवा में चल रहे हैं, कोई पढ़ ही नहीं रहा है, कोई घूम रहा है, दुकानों में घूम रहे हैं। कोरोना की इस महामारी में आप अपने घर में रहिए और बैठ के पढ़ पढ़ाई कीजिए अपना, इधर उधर घूम के क्या मिलेगा आपको। आप घर में रहिए और पढ़ाई करते रहिए, अपने घर में बैठो। और ये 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 क्वेश्चन जो आपको काम दिया जा रहा है, इसको इसको अगर आप इतना भी ध्यान से कर लेंगे तो आपकी स्थिति बहुत मजबूत होगी।
तो देखिए, निम्नलिखित स्थितियों में से प्रत्येक स्थिति में बहुपद का शून्यक ज्ञात कीजिए। यह है p x is equal to x plus five. अब हमें शून्यक ज्ञात करना है। दूसरा है p x is equal to x minus five. तीसरा है p x is equal to two x plus five. ये दिए हुए हैं, आठ क्वेश्चन है ये। तो देखो, पहला है p x is equal to x plus five. अब अब हमें इसका शून्यक ज्ञात करना है तो शून्यक ज्ञात करने के लिए ये पी एक्स का मान क्या हो जाना चाहिए? ज़ीरो हो जाना चाहिए। पी एक्स ज़ीरो होना चाहिए माने कौन ज़ीरो होना चाहिए? पी एक्स का मान किसके बराबर है? एक्स प्लस फाइव के बराबर है। तो इसका मतलब this implies x plus five is equal to zero. और जब एक्स प्लस फाइव का मान ज़ीरो है तो एक्स का मान कितना हो जाएगा? ये प्लस फाइव बराबर के इधर आ जाएगा तो ये x is equal to minus five हो जाएगा। इसका मतलब इसका शून्य क्या होगा? माइनस फाइव होगा। अब x is equal to अगर आप माइनस फाइव रखेंगे ना यहाँ तो इसका मान शून्य हो जाएगा। Minus five plus five is equal to zero. इसलिए x is equal to minus five इसका एक शून्यक है और रैखिक बहुपद का एक शून्यक होगा। ध्यान रखिए, ये सारे रैखिक बहुपद हैं तो इनका एक ही शून्यक होगा। दूसरा देखें, p x is equal to x minus five है। P x is equal to x minus five है तो इसमें जो है शून्य ज्ञात करने के लिए क्या कह रहे हैं हम कि पी एक्स का मान ज़ीरो होना चाहिए। पी एक्स ज़ीरो होना चाहिए माने पी एक्स किसके बराबर है? एक्स माइनस फाइव के बराबर है। इसका मतलब एक्स माइनस फाइव का मान भी ज़ीरो होना चाहिए। तो x minus five is equal to zero, इसका मतलब ये माइनस फाइव बराबर की इधर आ गया तो x is equal to five, तो इसका एक शून्य क्या हो गया? फाइव हो गया। अब ये बहुत ईजी है, p x is equal to two x plus five, तो शून्य ज्ञात करने के लिए p x is equal to zero, p x zero है तो पी एक्स का मान किसके बराबर है? टू एक्स प्लस फाइव, इसका मतलब टू एक्स प्लस फाइव भी ज़ीरो के बराबर होना चाहिए। तो इसका मतलब टू एक्स is equal to ये प्लस फाइव को इधर ले आओ, माइनस फाइव, तो x is equal to ये टू इसके नीचे आ जाएगा, माइनस फाइव अपॉन टू, तो इसका मतलब शून्य कौन हो गया इसका? माइनस फाइव अपॉन टू। ऐसे ही ये भी हो जाएगा इसका ये। और यहाँ पर ये p x is equal to three x है, तो शून्य ज्ञात करने के लिए p x is equal to zero, इसका मतलब पी एक्स ज़ीरो है तो इस पी एक्स का मान थ्री एक्स है, three x is equal to zero, तीन तो ज़ीरो के बराबर नहीं होगा, लेकिन x is equal to क्या हो जाएगा, ये तीन जो है ज़ीरो के नीचे आ जाएगा, ज़ीरो अपॉन थ्री माने ज़ीरो, तो x is equal to zero क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा इसका। P x is equal to a x, a is not equal to zero, तो शून्य ज्ञात करने के लिए क्या है, पी एक्स बराबर ज़ीरो, तो इसका मतलब ए एक्स बराबर ज़ीरो, ए ज़ीरो नहीं है तो इसका मतलब x is equal to zero upon a, ज़ीरो में किसी संख्या से भाग दे देंगे तो ज़ीरो ही आ जाएगा, तो इसका मतलब शून्य क्या हो जाएगा, zero. P x is equal to C x plus D है, तो शून्य ज्ञात करने के लिए क्या हो जाए, देखो सी ज़ीरो नहीं है और सी और डी वास्तविक संख्या है, तो शून्य ज्ञात करने के लिए P x is equal to zero हो जाना चाहिए। तो पी एक्स का मान सी एक्स प्लस डी है, तो C x plus D is equal to zero, C is not equal to zero और डी भी वास्तविक संख्या है, तो प्लस डी को इधर ले आओ तो C x is equal to minus D, तो यहाँ से x is equal to minus D upon C, तो इसका शून्य आ जाएगा माइनस डी अपॉन सी। तो इस तरह से इन सवालों को करते रहो, अभ्यास करो, बार बार करो और घर में बैठ के अपना अभ्यास करते रहो, सीखो इनको। Thank you.